नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज Of Planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, सूर्य जिस ग्रह के साथ बैठता है उस ग्रह को अस्त कर देने की क्षमता सूर्य के अंदर है। सूर्य को ग्रहराज कहते हैं। अलग-अलग राशियों में, अलग-अलग भावों में सबके सूर्य पाए जाते हैं। जन्म कुंडली के सभी भावों के फल अलग-अलग हैं। लग्न के, धन के, पराक्रम के, सुख के, शिक्षा के, हर भाव अपने फलों के लिए जाना जाता है और उस भाव का एक इष्ट भी होता है, अर्थात उस भाव का एक मालिक भी होता है। जो राशि उसमें लिखी है उस राशि का स्वामी ग्रह है। अब दोस्तों, जन्म कुंडली के अंदर यदि कोई ग्रह सूर्य के अत्यधिक करीब अंशों में अस्त हो जाता है तो उस ग्रह के परिणाम आपके लिए क्या होंगे, आपके लिए क्या फल वो देगा। अब दोस्तों बात करते हैं उदाहरण के तौर पर, मान लीजिए कि आपकी कुंडली में वृष लग्न है और दूसरे भाव के स्वामी बुध है और पांचवें भाव के स्वामी बुध है, यानी आपकी कुंडली में धनेश बुध है और पंचमेश शिक्षा स्थान के स्वामी भी बुध है और चतुर्थेश सूर्य है। अब मान लीजिए दूसरे भाव में या तीसरे भाव में बुध अस्त हो जाते हैं, क्योंकि बुध अक्सर अस्त रहते हैं, तो बुध की दोनों भावों की, चाहे वो धन भाव हो और चाहे वो संतान भाव हो, शिक्षा भाव हो, दोनों भावों के फलों में अत्यधिक न्यूनता देखने को मिलेगी। जातक को धन संबंधी समस्याएँ भी परेशान कर सकती हैं और संतान संबंधी, शिक्षा संबंधी समस्याएँ भी परेशान कर सकती हैं, क्योंकि ग्रह, बुध ग्रह सूर्य के करीबी अंशों में बैठकर अस्त हो गया है। जब भाव का स्वामी अस्त हो गया है तो उस भाव के फल जिस भाव का स्वामी बुध है या जो भी ग्रह सूर्य के साथ अस्त हो गया है, वो ग्रह जिस भाव का स्वामी होगा, उस भाव से संबंधित फलों में निश्चित तौर पर कमी आएगी। यदि लग्नेश अर्थात हमारी पर्सनैलिटी का लॉर्ड, हमारे शरीर का स्वामी ग्रह, लग्न का स्वामी ग्रह यदि अस्त हो जाता है तो जातक के स्वभाव में चिड़चिड़ापन बना रह सकता है, गुस्सा बना रह सकता है, जातक के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रह सकती है, जातक के सिर में दर्द रहने की शिकायत हो सकती है, जातक की आँखों में दर्द रहने की समस्या भी हो सकती है। वहाँ पर सूर्य के प्रभाव बढ़ जाते हैं। क्यों? कि सूर्य पृथकता जन्य स्थितियाँ पैदा करते हैं, यानी जिस भाव में बैठ जाएँगे उस भाव के फलों से अलग कर देंगे, और जिस ग्रह को अस्त कर देंगे उस ग्रह के भाव का भी नुकसान होगा अस्त हो जाने के कारण। ऐसी स्थिति में जो भी ग्रह यदि अच्छे भाव का स्वामी है, यानी मान लीजिए कोई ग्रह कुंडली के दूसरे भाव का स्वामी है, पाँचवें भाव का स्वामी है, सातवें का स्वामी है, हालाँकि सातवां भाव मारक भाव है, लेकिन फिर भी सातवां भाव कारोबार का है, सातवां भाव शादीशुदा जीवन का है, पार्टनर का है, नवम भाव का स्वामी, दशम भाव का स्वामी, एकादश भाव का स्वामी, यदि ये सूर्य के साथ अस्त हो जाते हैं तो इनसे संबंधित उपाय करके इन ग्रहों के लिए कुछ न कुछ बल बढ़ाने की व्यवस्था अवश्य करनी चाहिए। शुभ ग्रहों के परिणाम जितने अच्छे मिलते हैं उतनी ही जातक के जीवन में तरक्की आती है। यदि लग्नेश अस्त है सूर्य के साथ तो ये तय है कि जातक को अपने जीवन की हर क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ता है। क्यों? कि पूरी कुंडली लग्न पर डिपेंड करती है। जब भी लग्नेश अस्त हो या कोई भी अच्छे भाव का स्वामी अस्त हो, चौथे का, दूसरे का, पांचवें का, सातवें का, नवम का, दशम का, एकादश का, तो इस स्थिति में आप उस ग्रह को बल देने के उपाय अवश्य करें, लेकिन साथ में अपने लग्न को भी मजबूती देने के उपाय अवश्य करें।
दोस्तों, ग्रहों की मजबूती ही शुभ परिणाम देती है, इसलिए अपनी कुंडली का आप आकलन करें करें, देखें कि कोई ग्रह अस्त तो नहीं है। यदि अस्त है तो उससे संबंधित उपाय किसी अच्छे विद्वान से संपर्क करके अवश्य करें। क्यों कि यदि धनेश होकर, लाभेश होकर कोई ग्रह अस्त हो जाएगा तो मेहनत आप करते चले जाएँगे, उसके अकॉर्डिंग आपको उसका आर्थिक लाभ नहीं मिल पाएगा। भाग्येश अस्त हो जाएगा, भाग्य आपका साथ उस स्तर पर नहीं दे पाएगा जिस स्तर पर देना चाहिए। सप्तमेश अस्त हो जाएगा, जीवन साथी के स्वास्थ्य में कमी कर सकता है, कारोबार में कमी कर सकता है। पंचमेश अस्त हो जाएगा तो निश्चित तौर पर यह माने कि पढ़ाई में आपको रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, दिक्कत दे सकता है। तो इसलिए इन भावों के स्वामियों का अच्छा बल में होना लाभ देता है। संपर्क करके किसी भी अच्छे विद्वान से, योग्य ज्योतिष विद्वान से संपर्क करके अपनी कुंडली में यदि कोई ग्रह अस्त है तो उसके हर संभव उपाय अवश्य करें। अपने अगले वीडियो में हम आपके सामने उपस्थित होंगे एक नए विषय के साथ। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे बेल आइकन अवश्य दबाएँ, जिससे आपको हमारे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे। नमस्कार दोस्तों।